रिवा में मामूली विवात के बाद तेजाब से हमला किये जाने का मामला प्रकाश में आया है यह हमला एक यूवक पर किया गया है जिसके चहरे के साथ साथ हाथ और पेट भी जल गया है तेजाब से जले युवक को गंभीर हालत में उपचार के लिए असपताल में दाखिल कराया गया है एसेड एटाइक करने वाले चार से पांच की संख्या में बताए गये हैं जुनहें विवाद के बाद युवक पर तेजाब से हमला कर दिया गया दरसल एसेड अटाइक काया मामला रीवा जिले के गढ़ थाना छेतर हिनौता गाउं का है जहां होली की रात बहन के घर गए युवक पर तेजाब से हमला कर दिया गया घटना को लेकर बताया गया कि गढ़ निवासी राजू उर्फ महेंद्र सिंग होली की रात ग्राम हिनौता में रहने वाली बहन के घर गए हुए थे बताया गया कि होली की रात ही राजू के जीजा का इस्थानी लोगों से विवाद हो गया था जिसे बीच बचाओ के बाद शांत करा दिया गया था विवाद के बाद जब राजू बेहन के घर से वापस लोट रहा था तबी घात लगाकर बैठे बदमाशों ने उस पर तेजाप से हमला कर दिया अचानक हुए इस हमले में राजू तेजाप से बुरी तरह जुलस गया जिसे गंभीर हालत में उपचार के लिए संजगांधी अस्पताल में दाखिल कराया गया है मामले में पुलिस ने घायल युवक के दिये गए बयान के आधार पर हमलावारों की तला शुरू कर दी है उल्व कर दूए